मैं वीडियो एडिटिंग करता हूँ, मुझे कौन सा सॉफ्टवेयर सीखना चाहिए? क्या मैं फ्रीलांसिंग करूँ या मैं जॉब करूँ? जॉब में क्या क्या ऑप्शंस हैं मेरे पास? अगर आपको भी यही सारे सवाल हैं तो ये वीडियो आपके लिए है। सबसे पहला सवाल, कौन सा सॉफ्टवेयर सीखूं? अगर आप वीडियो एडिटिंग सीख रहे हैं या उसमें अभी नए नए आए हैं तो आपको ये सवाल सबसे पहले आया होगा कि मुझे कौन सा सॉफ्टवेयर सीखना चाहिए या मुझे किस सॉफ्टवेयर में मास्टरी करनी चाहिए। तो भैया इसका जवाब बहुत ही सिंपल है कि ये सॉफ्टवेयर, जितने भी सॉफ्टवेयर है ये सारे टूल्स है एक वीडियो एडिटर के लिए। एडिटिंग सिर्फ क्लिप्स को कट करके मर्ज करना नहीं होता, ये उससे कहीं ज़्यादा है। In fact editing film making का एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है। तो आप कौन सा सॉफ्टवेयर सीखते हो ये आपकी पर्सनल चॉइस है। आप, आप जो सॉफ्टवेयर में सबसे ज़्यादा कंफर्टेबल हो आपको वही सॉफ्टवेयर में मास्टरी करनी चाहिए। Premiere Pro, Final Cut Pro और काफ़ी सारे प्रोफेशनल स्टूडियोज है जो एविड यूज़ करते हैं। तो आपको ज़रूरत के हिसाब से सॉफ्टवेयर स्विच करना पड़ सकता है। आप जब सॉफ्टवेयर स्विच करते हो तो आपको नए सॉफ्टवेयर से यूज टू होने के लिए ज़्यादा टाइम नहीं लगता, क्योंकि आपको पहले से कोई और सॉफ्टवेयर की मास्टरी है। तो इस सवाल का कंक्लूजन यही है कि आप वही सॉफ्टवेयर में मास्टरी करो जिसमें काम करने के लिए आप कंफर्टेबल हो और जो आपके काम का पर्पस सॉल्व करता हो। फ्रीलांसिंग में आप पे डिपेंड करता है कि आप कितना काम ला सकते हैं। इसका एक फ्रीलांसिंग का एक फ़ायदा ये भी है कि आप अपने हिसाब से काम कर सकते हैं और बहुत सारे अलग-अलग टाइप के प्रोजेक्ट्स पे वर्क कर सकते हैं। पर एक बार आपने थोड़े कॉन्टैक्ट्स बना लिए, आपका काम लोगों को अच्छा लगने लगा, तो नया काम मिलने में आपको थोड़ा ईजी हो सकता है। अगर आपको कॉन्फिडेंस है कि आप फ्रीलांसिंग में काम ला सकते हो तो फ्रीलांसिंग कर लो। आप एडिटिंग में नए हो तो ये कुछ चीज़ें हैं, कुछ बातें याद रखना और एडिटिंग करते रहो। आज के तारीख में एक वीडियो एडिटर के पास post production studio, news channel और स्पोर्ट्स चैनल के अलावा advertising agencies, digital agencies, OTT platforms, private businesses, online businesses, tech startups, wedding film makers, YouTube content creators जैसे जॉब्स ओपन हो चुकी है। इसके अलावा आप कोई एडिटर के पास भी जॉब कर सकते हैं एज एज असिस्टेंट, या सबसे बेस्ट है कि आप अपने सिटी के वीडियोग्राफर से मिले और उनके लिए फ्रीलांसिंग करें। बहुत सारी एडवर्टाइजिंग एजेंसीज और डिजिटल एजेंसीज भी फ्रीलांसर्स से अपना काम करवाती है, और या बहुत सारे कंटेंट क्रिएटर्स भी अपने एडिट्स फ्रीलांसर्स से करवाते हैं। तो देखिए आपके लिए क्या बेहतर है, आप डिसाइड कीजिए फ्रीलांसिंग या जॉब। और अब बात करते हैं सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ की, एक वीडियो एडिटर को कितनी सैलरी मिलती है और फ्रीलांसिंग करके आप कितने पैसे कमा सकते हैं। वेल, सैलरी कंप्लीटली डिपेंड करती है आपके स्किल सेट पे। मिड लेवल का editor around thirty five to fifty thousand तक की एक्सपेक्ट कर सकता है और एक सीनियर लेवल के एडिटर को अराउंड 1 टू 1.5 लाख तक मिल सकती है।
और ये मैं जस्ट एवरेज फिगर्स बता रहा हूँ, ये फिगर्स कम या ज़्यादा भी हो सकती है। वीडियोग्राफी आती है तो आपकी सैलरी नॉर्मल से 20 टू 30% ज़्यादा भी हो सकती है। अपने हिसाब से अपने काम का चार्ज कर सकते हो। ये आपको जज करना है कि आप जो प्रोजेक्ट करने वाले हो इसमें आपका कितना टाइम और मेहनत लगने वाली है। और अगर आपको रेगुलर फ्रीलांसिंग के प्रोजेक्ट्स मिलने लगे तो आप एक सैलराइड वीडियो एडिटर से भी ज़्यादा पैसे कमा सकते हो।